हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2016 की Malayalam language crime thriller film Vettah का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से डब किया गया है। फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है राजेश पिल्लाई ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे Kunchacko Boban, Manju Warrier, Indrajith Sukumaran और Sandhya. कहानी की बात करें तो श्री बाला आईपीएस जिसका रोल प्ले करे Manju Warrier और दूसरी तरफ एसीपी जाइलेक्स अब्राहम आईपीएस जिसका रोल प्ले करे इंद्रजीत सुकुमारन। इनके पास एक केस आया हुआ है जिसमें एक उमा नाम की अभिनेत्री जो लापता हो चुकी है, जिसका रोल प्ले कर रहे सानुसा। अब इसके पीछे किसका हाथ है और साथ ही में इन सभी चीज़ों को सॉर्ट आउट करते समय इन दोनों ऑफिसर की लाइफ के ऊपर क्या-क्या घटनाएं घटती है और उनके सामने क्या-क्या सरप्राइजिंग इवेंट आते हैं, उन्हीं सभी चीज़ों में फिल्म की कहानी सेट की हुई है। और इस कहानी में Kunchacko Boban का क्या रोल है वही फिल्म को और बेहतर बनाता है। फिल्म की कहानी की बात करें तो वो डिसेंट है, साथ ही में जो डायरेक्शन है वो फिल्म का बेहतर नज़र आ रहा था। हाँ, कुछ जगह पे स्क्रिप्ट में हमें थोड़ी बहुत कमी खलती हुई नज़र आती है, कुछ चीज़ों को काफ़ी बेहतरीन वे में हमारे सामने सेट नहीं किया हुआ है, उसको बेटर वे में एग्जीक्यूट कर सकते थे और साथ ही में फिल्म में एक दो चीज़ों को और बेहतर ट्विस्ट के तौर पे हमारे सामने पेश कर सकते थे, लेकिन वहाँ पे डायरेक्टर थोड़े बहुत चूक गए। इसके अलावा पूरी फिल्म को उन्होंने काफ़ी एंगेजिंग मैनर में सेट किया हुआ है। इस फिल्म का जोनर है क्राइम थ्रिलर, उसको काफ़ी बेहतरीन तरीके से डायरेक्टर ने पकड़ा हुआ था। जिस तरह से उन्होंने फिल्म की कहानी में जो थ्रिल क्रिएट किया हुआ है, साथ ही में स्टोरी को जिस तरह से इस्टेब्लिश किया हुआ है, वो सभी चीज़ें आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस फिल्म के फर्स्ट हाफ में जिस तरह से सभी चीज़ों को इस्टेब्लिश किया हुआ था, साथ ही में जिस तरह से जो घटनाएं दिखाई हुई थी उसका स्क्रीन प्ले हमारे सामने जैसे पेश किया हुआ है, वो पैरेलल वे में जिस तरह हमारे सामने सभी चीज़ों को पेश किया हुआ है और उन सभी सीन्स की लिंक्स एक दूसरे के साथ जिस तरह से कनेक्ट की हुई है, वो सभी चीज़ें आपकी क्यूरियोसिटी और बढ़ा देगी। फिल्म की कहानी में आगे क्या होगा, सेकंड हाफ में किस तरह से क्रिमिनल को पकड़ा जाएगा, उन सभी चीज़ों की जो क्यूरियोसिटी है वो आपके अंदर बेहतरीन वे में डायरेक्टर ने क्रिएट करने की कोशिश की हुई है। इसके बाद फिल्म का सेकंड हाफ डायरेक्टर ने काफ़ी बढ़िया तरीके से अच्छे पेस के साथ स्टार्ट किया हुआ था, लेकिन उसके बाद फिल्म थोड़ी देर के लिए डल होती हुई ज़रूर नजर आएगी, क्योंकि फिल्म का क्लाइमेक्स और साथ ही में जिस तरह से सेकंड हाफ स्टार्ट किया होता उसके बीच में काफ़ी लंबा समय रह जाता है, जहाँ पे डायरेक्टर थोड़ा और बेहतर वे में नरेट कर सकते थे और साथ ही में वहाँ पे एडिटिंग भी थोड़ी और बेहतर हो सकती थी। सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो फिल्म की सिनेमेटोग्राफी काफ़ी नेचुरल नजर आएगी, जो फिल्म के सीन को और बेहतर तरीके से हमारे सामने डिस्क्राइब करती हुई नजर आती है। फिल्म का म्यूजिक है, जो बैकग्राउंड स्कोर है, अच्छे तरह से सपोर्ट कर रहा था। क्राइम थ्रिलर फिल्म के लिए बेहतरीन तरीके से उन्होंने जो म्यूजिक सेट किया हुआ है वो सपोर्ट कर रहा था।
साथ ही में एडिटिंग है जहां पे वो फिल्म के सेकंड हाफ को थोड़ा बेहतर तरीके से हमारे सामने पेश कर सकते थे। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो Kunchacko Boban, Manju Warrier, Indrajith Sukumaran, Sandhya, इन सभी एक्टर्स ने अपना रोल काफ़ी बेहतरीन वे में डिलीवर किया हुआ है। इसके अलावा जो सपोर्टिंग आर्टिस्ट थे उनको जितना भी काम मिला हुआ है उसमें उन्होंने इम्प्रेस किया हुआ है। तो मैं 2016 की Malayalam language crime thriller film Vettah को 7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के बात करें तो फिल्म की कहानी को डायरेक्टर ने काफ़ी बेहतरीन और एंगेजिंग मैनर में हमारे सामने पेश किया हुआ है, जो देखने में हमें ज़रूर मज़ा आता है। अगर आप क्राइम थ्रिलर फिल्मों के दीवाने हो तो आप इस फिल्म को ज़रूर देख सकते हो। हाँ, फिल्म में कुछ एक दो चीज़ है जिसे आपको ज़रूर इग्नोर करना पड़ेगा, लेकिन ये फिल्म आप एक बार तो ज़रूर देख सकते हो, आपको ज़रूर मज़ा दे जाएगी। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। I hope आपके रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप ये फिल्म देखते हो या फिल्म देख लिए तो देखने के बाद हमें आपका ओपिनियन comment सेक्शन में ज़रूर शेयर करके बताइएगा। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.